सरकार ने गरीब और जरूरतमंद लोगों को राहत देने के लिए खाद्य सुरक्षा योजना लागू की है। इसका मकसद इन परिवारों को रियायती दर पर गेहूँ मिलना है, लेकिन चाकसू में सरकारी योजना का बड़ी संख्या में अपात्र लोग फायदा उठा रहे हैं। जी हां, खाद्य सुरक्षा सूची में कई ऐसे परिवार शामिल हैं जिनके परिवार का ना कोई सदस्य सरकारी सेवा में है। इसके बावजूद ये परिवार खाद्य सुरक्षा में अपना नाम जुड़वाकर सस्ती दर पर गेहूँ डकार गए हैं। ऐसे में खाद्य और नागरिक आपूर्ति विभाग और जिला कलेक्टर के आदेश पर ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई शुरू की गई। उपखंड अधिकारी ओम प्रकाश सहारण ने इस पर बताया कि क्षेत्र में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना में अपात्र लोगों की जांच की जा रही है। अब तक की जांच में तेईस सरकारी कर्मचारियों से करीब दो लाख चार हजार रुपए की वसूली भी की गई है। तो वहीं 150 कर्मचारियों को भी करीबन सात लाख रुपए की वसूली के लिए नोटिस जारी किए गए। अगर कार्मिक निर्धारित अवधि में राशि जमा नहीं कराएँगे तो फिर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में उन्हें कठोर कार्रवाई की जाएगी।
और हम ले उधर मेले मतलब थोड़ी।